नमस्कार दोस्तों, I am sure आपने देखा होगा पूरे देश के अंदर टूल किट केस के बारे में काफी चर्चा हो रही है। यहां पर आप देख सकते हो Delhi police seek detail of call attended by Disha Ravi, Nikita Jacob from Zoom. तो जो ग्रेटा थनबर्ग का मामला है, टूल किट केस का मामला है, इसके अंदर एक एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काफी नाम सामने आया है, ये है आपका Extinction Rebellion. तो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है इससे रिलेटेड डेफिनेटली एक क्वेश्चन आ सकता है और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में डिटेल से जानेंगे एग्जैक्टली ये कब फॉर्म हुआ, इसका मेन मकसद क्या है, भारत के अंदर क्या प्रेजेंस है इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले देखते हैं दोस्तों हुआ क्या है। तो दिल्ली पुलिस ने जो Greta Thunberg tool kit case का मामला है उसके अंदर और भी कई सारे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट का नाम शामिल किया है, जैसे कि दिशा रवि हो गई, निकिता जैकब, शांतनु मलिक। और ये जो पूरे नेम मैंने आपको बताए ये सभी वॉलंटियर्स हैं of a global environment movement का, जिसमें वो चाहते हैं कि climate change इमरजेंसी को लेकर यहां पर सभी लोगों की जो अटेंशन है वो इसके अंदर लाने की कोशिश की जाती है इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इनफैक्ट आपने देखा होगा कि जो निकिता जैकब हैं उनको यहां पर ट्रांजिट बेल भी प्रोवाइड कर दिया गया है बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा। और उसके अंदर जब ये बेल पिटीशन डाला जा रहा था बॉम्बे हाई कोर्ट में, और यहां पर उन्होंने बताया कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन से मिले हुए हैं वो वॉलंटियर मूवमेंट है एक तरह से, वो क्रिएट करता है, अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश करता है एनवायरमेंटल क्राइसिस से रिलेटेड कंसर्न्स वर्ल्ड वाइड। तो सिर्फ भारत के अंदर नहीं, पूरे विश्व भर के अंदर जो क्राइसिस है climate change से रिलेटेड, उसमें एक तरह से पॉजिटिव चेंज लाने की कोशिश करता है नॉन वायलेंट मींस के तहत। तो चलिए अब समझते हैं कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका नाम है Extinction Rebellion. ध्यान रखिएगा आपके exam में ऐसे भी आ सकता है कि रिसेंटली ये जो XR है, ऐसे आ सकता है, XR रिसेंटली न्यूज में था, ये क्या है एग्जैक्टली? तो ध्यान रखना है ये Extinction Rebellion का शॉर्ट फॉर्म, इसको ऐसे कहते हैं XR। अब इनके वेबसाइट पे अगर आप जाओगे तो उसके अंदर ये लिखा हुआ है इट इज अ डिसेंट्रलाइज। तो सबसे पहली चीज यहां पर एक डिसेंट्रलाइज तरीके से, मतलब कि लोअर लेवल पर जो भी इस मूवमेंट के अंदर शामिल होना चाहता है वो हो सकता है। इंटरनेशनली इसका प्रेजेंस है, पॉलिटिकली ये नॉन पार्टीजान मूवमेंट है, नॉन वायलेंट डायरेक्ट एक्शन करने की कोशिश करता है। सिविल डिसोबीडियंस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, भारत के पर्सपेक्टिव से आपको पता ही होगा कि जो सिविल डिसोबीडियंस है इसके तहत क्या होता था कि जो भी रूलिंग है, जो भी रूल कर रहा है उसके खिलाफ यहां पर कोई धरना प्रदर्शन करना। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या करता है कि सरकार के खिलाफ सिविल डिसोबीडियंस लाने की कोशिश करता है ताकि क्लाइमेट और इकोलॉजिकल इमरजेंसी पर सभी का ध्यान आकर्षित किया जाए। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि इसकी शुरुआत कैसे होती है। तो बेसिकली क्या हुआ था, आपने सुना होगा यूनाइटेड नेशंस का ये पर्टिकुलर पैनल है जिसका नाम है intergovernmental panel on climate change. तो ध्यान रखिएगा इसमें बहुत सारे जो विश्व की सरकारें हैं वो यहां पर शामिल होती हैं। इन सबके द्वारा एक रिपोर्ट लाया गया था। ये रिपोर्ट में आप देख सकते हो कि काफी सारी चीजें कही गई थी, जैसे कि 12 साल के अंदर अगर हमने स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया climate change से रिलेटेड तो काफी बड़ा कैटास्ट्रॉफिक चेंज आ सकता है हमारे एनवायरनमेंट के अंदर, और हम ऑलरेडी सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन के अंदर एंटर कर चुके हैं। आपने सुना होगा सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन, ये Prelims में ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। बेसिकली ऐसा है कि बहुत सारे जो स्पीसीज हैं वो लॉस्ट हो जाएंगे सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन के अंदर। तो इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए जब ये रिपोर्ट सामने आया, फाइनली इसको देखते हुए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2018 को यूनाइटेड किंगडम के अंदर ये जो ऑर्गेनाइजेशन है Extinction Rebellion, इसको यहां पर लॉन्च किया गया था। इनफैक्ट इसका जो लोगो है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं। इसका लोगो अगर आप देखोगे ऐसे आप देखिए एक्स की तरह है, ठीक है, और एक्स को क्या किया है यहां पर इस तरह से मिला दिया है। अब आपने देखा होगा एक मिनट मिनट वाला ग्लास टाइप का आपने देखा होगा जो सैंड है वो गिरता रहता है, एक मिनट में सारे सैंड्स गिर जाते हैं। तो ये बेसिकली आवर ग्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब कि एक घंटे के ग्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये दिखाने की कोशिश करता है कि हमारे पास समय बहुत कम बचा है। इस तरह का जो सिंबल है वो इसी चीज को दिखाने की कोशिश कर रहा है। और इसके बाहर आप देखिए ये सर्कल बना हुआ है, सर्कल ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो हमारी पृथ्वी है, तो ये पृथ्वी है जिसमें हमारे पास समय बहुत कम बचा हुआ है, इसको लेकर हमें एक्ट करना चाहिए। तो ये इसका लोगो है, इसके लोगो को भी आप ध्यान रखिएगा। अगर हम इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के प्रेजेंस की बात करें, कितने देशों के अंदर फैले हुए हैं, तो बताया जा रहा है कि करीब 75 देशों के अंदर इसका प्रेजेंस आपको देखने को मिलेगा। और ऑब्वियस सी बात है भारत के अंदर भी काफी बड़ी मात्रा में इसका प्रेजेंस है। अब ये चाहते क्या है, ये जो Extinction Rebellion है इसका मेन मांग क्या है, तो तीन मेन डिमांड्स इनके द्वारा बताया जाता है। सबसे पहला इसमें बोला गया है टेल द ट्रूथ। ये एक तरह से आह्वान करते हैं सरकार से कि आप सच्चाई को मत छुपाइए, आप लोगों को बताइए किस तरह से climate change जो है वो जल्दी आ रहा है और ऑलरेडी हमारे विश्व के ऊपर जो पृथ्वी है उसको काफी बड़ा झटका लग सकता है अगर हम इसके ऊपर एक्ट नहीं करेंगे। तो यहां पर आप पहले तो सच्चाई बताइए और इसके ऊपर एक्ट करने की कोशिश करिए। यहां पर आप पॉलिटिक्स को छोड़िए, उससे बाहर निकलिए और climate change को एक साथ मिलकर टैकल करने की कोशिश करिए, ये यहां पर डिमांड है। इसके साथ वो ये भी चाहते हैं कि यहां पर जो ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होता है वो नेट जीरो पर लाया जाए 2025 तक। मतलब 2025 के बाद यहां पर जितनी भी एक्टिविटीज हम करेंगे धरती पर उससे यहां पर नेट जीरो होना चाहिए। अगर सपोज कोई गाड़ी है वो वो यहां पर पोल्यूशन क्रिएट कर रहा है, तो जितना पोल्यूशन वो क्रिएट कर रहा है उतना ही, उतने के हिसाब से हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हमें एनवायरमेंट से वापस खींच लेना चाहिए। ऐसा इसी को हम कहते हैं नेट जीरो। इनफैक्ट आप मैंने रिसेंटली वीडियो बनाया था कि नेट जीरो कार्बन जो ऑयल है वो पहली बार रिलायंस ने मंगाया था अभी यूएसए से। आप चाहो तो वो वीडियो देख लेना, उसमें मैंने इसके बारे में बताया था। फर्दर यहां पर आप देख सकते हो जो Extinction Rebellion है वो एक तरह से रेबल करने की कोशिश करता है, यहां पर सेल्फ ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करता है। और मैंने आपको पहले ही बताया था ये डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब अगर आप अपने मोहल्ले में आसपास सभी लोग चाहते हो कि यहां पर Extinction Rebellion के अंदर शामिल होना, तो आप सभी ऑर्गेनाइज कर सकते हो इसको। यहां पर किसी भी चीज को परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हां, जो Extinction Rebellion का कोर आइडिया है, कोर प्रिंसिपल्स हैं, वैल्यूज हैं, उसको आपको फॉलो करना होगा और अपने आप में ही आप इस तरह की जो सर्कल्स हैं उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो यहां पर क्या होगा, पूरे देश भर के अंदर छोटे छोटे सर्कल्स क्रिएट हो जाएंगे और आसपास के पांच छह दस सर्कल्स हैं वो आपस में आके एक साथ मीट कर सकते हैं। तो ये मेन मकसद है। इसी तरह से डिसेंट्रलाइज्ड फॉर्म में ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको बनाया गया है। ये अब कोशिश करते हैं कि फाइनेंस को जुटाना, फंड रेज करना, लीगल ट्रेनिंग प्रोवाइड करना कि किस तरह से हम सरकार के खिलाफ यहां पर वॉइस को रेज कर सकते हैं ताकि climate change को लेकर एक्शंस लिए जाएं। नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आता है कि अभी तक Extinction Rebellion ने क्या क्या किया है। 2018 में मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये फॉर्म हुआ था। तो यहां पर अगर आप देखोगे जो ग्रुप है उन्होंने अनाउंस किया है कि डिक्लेरेशन ऑफ रेबेलियन, जब ये लंदन में ऑर्गेनाइज किया गया था, फाउंड किया गया था 2018 में, तो उन्होंने यहां पर डिक्लेरेशन कर दिया, डिक्लेरेशन ऑफ रेबेलियन। रेबेलियन आप कब करते हो? किसी चीज से आप लड़ना चाहते हो। तो यहां पर ये लॉन्च जब किया गया था तो इसके अंदर सिविल डिसोबीडियंस जैसी बातें कही गई और जैसा मैंने बताया कि एक मेन मांग था कि 2025 के बाद से यहां पर नेट जीरो कार्बन एमिशन होना चाहिए। तो लंदन के अंदर इन्होंने सबसे पहले क्या किया कि वो धरने पर बैठ गए। उन्होंने रेलवे स्टेशन के जो एंट्रेंस है उसको ब्लॉक कर दिया था। इनफैक्ट उन्होंने अपने आप को चेन से बांध दिया था गेट के हिसाब से ताकि उनको हटाना बहुत मुश्किल हो जाए। तो इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलेगी जिसकी वजह से करीब थाउजेंड से ज्यादा वॉलंटियर्स को अरेस्ट भी किया गया था लंदन में उस समय। इसके अलावा कैम्ब्रिज में आप देखोगे तो वहां पर जो ट्रिनिटी कॉलेज है उनके लॉन्स पर यहां पर कुछ कई सारे मेंबर्स आ गए और उन्होंने लॉन को डग करना स्टार्ट कर दिया, मतलब उसको खोदना स्टार्ट कर दिया था। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कई जगह इस तरह के protest देखने को मिले और ज्यादातर protest में आपको देखने को मिलेगा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है उसको किसी प्रकार से बाधित किया जाए। लेकिन अगर आप इनके वेबसाइट पर जाओगे तो उस वेबसाइट के अंदर लिखा हुआ है कि हम स्ट्रिक्टली नॉन वायलेंट काम करते हैं। तो लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम यही आ जाता है कि जब आप पब्लिक सर्विस को रोकने की कोशिश करते हो तब यहां पर क्या होता है कि जो सरकार है वो अरेस्ट और बाकी चीजें करना स्टार्ट करती देती है। इनफैक्ट जो ग्रेटा थनबर्ग हैं उन्होंने अप्रैल 2019 में ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके मेंबर्स के साथ बातचीत किया, उनको सपोर्ट यहां पर देने की कोशिश की थी। अब हम आते हैं कि भारत के अंदर इन्होंने अभी तक क्या किया है। तो भारत के अंदर बताया जाता है कि ये जो पूरा Extinction Rebellion जो स्टार्ट हुआ था वो कई सारे जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हैं पूरे विश्व भर के अंदर 15 मेजर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट उसको यहां पर एक साथ लिया। वुमेन सफरेज हो गया, अरब स्प्रिंग हो गया। इसके साथ साथ भारत का जो स्ट्रगल ऑफ फ्रीडम है उसको भी एक तरह से अपना प्रेरणा लेते हुए महात्मा गांधी का जो सॉल्ट मार्च है 1930 में, इन सभी चीजों को एकत्रित करते हुए ये जो Extinction Rebellion है भारत के अंदर वो करीब 19 ग्रुप्स में इस समय बटा हुआ है। पूरे देश भर में आप देखिए तो मुंबई, पुणे, दिल्ली, कई सारे जो मेजर सिटीज हैं वहां पर आपको इसका काम देखने को मिलेगा। इसके अलावा it is a decentralised organisation मैंने आपको बता दिया। तो यहां पर सिंपली क्या है, वेबसाइट पर जाना है और साइन अप करना है और आसपास आपको कोई ग्रुप मिल जाएगा उसके अंदर जाकर आप शामिल हो सकते हो। भारत के अंदर मैं आपको बताऊं अक्टूबर 2019 में ही यहां पर इस ग्रुप ने मुंबई के अंदर जो बांद्रा के अंदर यहां पर protest किया, die in protest. Die in protest क्या होता है बेसिकली, वहां पर वो सड़क पर लेट गए और एक तरह से protest करने की कोशिश कर रहे थे, दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि वो इस समय मृत्यु हो गई है उनकी। मतलब ये एक तरह का protest था और वो सड़क पर ऐसे इस तरह से लेट गए और ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि उनकी मृत्यु हो गई है। तो इस तरह के एक तरह से अटेंशन लेने की कोशिश की जाती है ये जो पूरे रेबेलियन ग्रुप, ये जो आपका एक्सटेंशन ग्रुप है उनके द्वारा। तो इस समय तो क्या हुआ था कि मुंबई पुलिस ने, आपको याद होगा उस समय अरे फॉरेस्ट को लेकर भी पूरा protest चल रहा था। इन सभी चीजों को देखते हुए पुलिस ने क्या किया था, उनको यहां पर इजाजत उतनी ज्यादा दी नहीं थी। लेकिन इसके अलावा आप देखिए तो छोटे-छोटे ग्रुप्स में इन्होंने कई सारे परफॉर्मेंस पूरे देश भर के अंदर कोशिश की है करने की। इसके अलावा जो लोकल इश्यूज हैं, देखो एनवायरमेंट से रिलेटेड तो इनका काम होता ही है, लेकिन कुछ लोकल इश्यूज हो गए जैसे कि फार्मर्स को प्रोटे-, protest जो कर रहे हैं फार्मर्स, उनको एक तरह से सपोर्ट करना, गोवा के अंदर जो कोल माइनिंग वगैरह का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट चल रहा है उसको लेकर protest करना, वेस्टर्न घाट के कंजर्वेशन को लेकर protest, protest करना, इस तरह की जो लोकल चीजें हैं उसके ऊपर भी जो एक्सटिंक्शन ग्रुप है वो भारत के अंदर अपनी वॉइस को रेज करने की कोशिश करता है। तो ये पूरा एक्सटिंक्शन ग्रुप के बारे में वीडियो था। आई होप कि अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है exam में आपको समझ में आ जाएगा। जाने से पहले क्योंकि हम एनवायरमेंट की बात कर रहे हैं तो इन्वेसिव स्पीसीज से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि हम इसको डेंजरस क्यों कहते हैं, इसको ध्यान से पढ़िएगा, चारों स्टेटमेंट बताइए कौन सा करेक्ट है। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.